हे गाइस नमस्कार, मेरा नाम है लकी। तो भैया एक बड़ी खुशखबरी आ रही है आप सबके लिए और पहली बार मैं बता भी रहा हूं, पूरे यूट्यूब पे अभी तक किसी ने नहीं बताया क्योंकि ये भी रातों रात ही खबर आई थी और मैं आपको बताने वाला हूं पूरा डिटेल में। और एक मेल शायद आपको भी आया हो, मुझे नहीं पता, इस प्रकार से मेल है, आप देख सकते हो। अगर आया हो तो बड़ी अच्छी बात है, अगर आप समझ जाओ उस चीज को तो और अच्छी बात है। लेकिन अभी तक YouTube पे किसी ने भी नहीं समझाया, लेकिन उसमें बहुत सारी चीजें लिखी है। लेकिन सबसे मेन चीज लिखी है भैया शॉर्ट्स वीडियो और लॉन्ग वीडियो दोनों कैसे वायरल किया जाए और कैसे काम करता है, कैसे चलती है वीडियो, कैसे चैनल ग्रो होता है, ये सारी चीज कुछ ही शब्दों में बता दिए गए उसी में जो मैं आपको इस वीडियो में समझाने वाला हूं यूट्यूब की एक अपडेट। इस, इस समय रोज अपडेट आ रही है यूट्यूब की और सबसे पहले मैं ही बता रहा हूं, मुझे नहीं पता आप लोग कितना ज्यादा प्यार दिखाओगे इस चीज पे। यार ऐसा चैनल आपको ढूंढने पे नहीं मिलेगा जो सबसे पहले अपडेट बताता हो और अच्छे से बताता हो। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे हम आपको स्क्रीन पे जाके सब कुछ दिखाएंगे। यहाँ पे स्क्रीन रिकॉर्ड साइड में चल रहा होगा, यहाँ पे लिखा हुआ है भैया grow your channel with this answer. यहाँ पे यूट्यूब ने जो भेज रखा है मुझे, यूट्यूब क्रिएटर ने, वो 10 क्वेश्चन के आंसर दिए हैं इसी में। अब यहाँ पे थोड़ा नीचे आ जाएंगे तो यहाँ पे गेट ऑल द आंसर ऐसे करके लिखा हुआ है, आपके पास भी आया होगा शायद, मुझे नहीं पता, मेरे पे दो चैनल पे आया है, एक चैनल पे नहीं आया है। यहाँ पे आप क्लिक करेंगे ऑल द आंसर, इस पे क्लिक करेंगे और उसके बाद हम आपको समझाते हैं। यहाँ पे इस प्रकार से आ जाएगा, यहाँ पे YouTube पे ट्रांसफर किया जाएगा। उसके बाद यहाँ पे क्रोम ब्राउजर हम अपना चूज कर लेते हैं। उसके बाद देखिए टॉप क्वेश्चन इस प्रकार से आ गया और यहाँ पे पहला क्वेश्चन दिया है how do I start creating on YouTube. ये आपके काम का नहीं है, ये बताया गया बेसिकली कि भैया यूट्यूब स्टार्ट कैसे किया जाए, तो इसके बारे में हम बताएंगे ही नहीं क्योंकि आप लोग स्टार्ट कर चुके हो ऑलरेडी, चैनल बनाने के बारे में बताया जा रहा है यहाँ पे, तो इसको बताने का कोई मतलब नहीं, टाइम वेस्ट हो जाएगा। यहाँ पे हम और नीचे आ जाएंगे, यहाँ पे लिखा है how do I grow my channel, ये हमारे लिए मेन है, इसी को हम समझ लेते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा नीचे आएंगे, help your video stand out and keep viewer watching, यहाँ पे ये लिखा है growing your uh, channel is all about creating videos viewers want to watch and accurately present them to the audience when doing so. Here a few tips to keep in mind. कहने का मतलब ये हम आपको टिप्स जो दे रहे हैं ये हमेशा अपने दिमाग में रखना। अब गाइस एक बात बताओ, आप लोग बोलते हैं भैया जेन्युइन ट्रिक बताओ, जेन्युइन बताओ। अब इससे ज्यादा क्या जेन्युइन होगा जो यूट्यूब ने खुद बता रखा है, वही ट्रिक आपको बताने वाला हूं इसी वीडियो में। अब यहाँ पे थोड़ा नीचे आ जाएंगे तो यूट्यूब ने सब बता दिया है। With each video think carefully about the title, description and thumbnail you plan to use. अब इतना समझ लो पहले, उसके बाद आगे हम पढ़ेंगे। इतना ये लिखा है भैया, अपनी हर वीडियो के साथ बहुत ध्यान से सोचो और बनाओ कि टाइटल में क्या डालना है, डिस्क्रिप्शन में क्या डालना है, टैग में क्या डालना है, थंबनेल में क्या लगाना है और वीडियो टॉपिक क्या है। अच्छे से सोचो तभी बनाओ, नहीं तो ऐसे कुछ भी बना दोगे ना तो आपकी वीडियो नहीं चलेगी। ये यूट्यूब का कहना है, ये नॉर्मल सी बात होगी, आगे समझो, बड़ी बातें हैं। This sound all accurately reflect your content and lets viewer know what they can expect from the video. मतलब तब आप आपके व्यूअर को पता चलेगा जब आप वीडियो डालोगे, उसी सब चीजों से पता चलता है टाइटल, थंबनेल, डिस्क्रिप्शन से कि आपके वीडियो में क्या उनको मिलने वाला है, ये बताया गया है। If you are a shorts creator, अब यहां पे हम शॉर्ट्स क्रिएटर की बात कर लेते हैं कि शॉर्ट्स के लिए क्या कहा गया। सिंपल यहां कहा गया है, if you are a shorts creator think about how the first 1 2 second of your content can grab viewer scrolling through the video feed. अब ये समझने वाली बहुत बड़ी बात है गाइस। इसका कहना है यूट्यूब का कि आपका जो पहला, यहां पे लिखा है फर्स्ट, साफ साफ लिखा हुआ है, जो आपका पहला सेकंड 1 और 2 सेकंड है उसी में आपकी वीडियो वायरल होती है। और याद रखना वो 2 सेकंड आपका सबसे महत्वपूर्ण होना चाहिए, पूरे आपके शॉर्ट्स वीडियो में सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण होना चाहिए। मतलब ये कि जिससे कि लोग रोक सके। अब मैं थोड़ा सा एग्जांपल आपको दूंगा। हम शॉर्ट्स जो बनाते हैं अपने चैनल पे, हर जगह हम वायरल हैं, आपको सभी को पता होगा। हमारी सबसे पहली वीडियो वायरल हुई थी गाइस, वो कैसे हुई थी, कौन सी हुई थी, समझ जाओगे आपकी 1-2 सेकंड कितना कीमती होता है। हम ऐसे, राधा हमारी वाइफ ऐसे जा रही थी और हम ऐसे फोन लेके खड़े थे। उसके बाद मैंने बोला रुको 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 रुको, इतना मैंने बोला था, 3 या 4 बार बोला था। उसके बाद क्या हुआ कि वही 3 या 4 बार, मतलब 1-2 सेकंड मैंने बोला था। उसके बाद लोग क्या करते हैं, स्क्रॉल करते रहते हैं, 1 सेकंड 2 सेकंड देख के स्क्रॉल मारते हैं। लेकिन वही मैंने बोला रुको रुको रुको, अब मैंने तो राधा को बोला, लेकिन लोग रुक गए कि यार ये क्या होने वाला है, रुको रुको कर रहा है। तो वही यूट्यूब का कहना है कि भैया 1-2 सेकंड जो है आपका सबसे कीमती होता है शॉर्ट्स में, तो इसीलिए 1-2 सेकंड आपका सबसे ज्यादा गजब का होना चाहिए। समझ गए? ये है 1-2 सेकंड में वायरल होने वाली यूट्यूब शॉर्ट्स। ऐसे ही वायरल होती है, 1-2 सेकंड में ही वायरल होती है आपकी यूट्यूब शॉर्ट्स जो है। तो इस चीज को याद रखना अपने माइंड में। तो लास्ट में यहां पे लिखा हुआ है, once you got viewer watching you can redirect their attention with hashtag. मतलब हैशटैग भी आपका जो 3 होना चाहिए वो हैशटैग एकदम ऊपर होना चाहिए, जैसे रिफ्लेक्ट कर रहा है। ये मैं अपने से आपको सजेशन दे रहा हूं, जैसे मेरे 3 हैशटैग यहाँ पे नीचे साइड में रिफ्लेक्ट हो रहा होगा, नीले कलर में, वो आपका हैशटैग जो है अटेंशन करता है, व्यूअर को खींचता है, तो इसलिए वो हैशटैग जो है तीन आपका शुरुआत में जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हैशटैग डालते हो, शुरुआत का तीन हैशटैग ऊपर दिखाता है। तो आपको खतरनाक हैशटैग डालने होते हैं जो बहुत ज्यादा अट्रैक्ट करे, लोगों को रोक दे वहीं पे। और यहाँ पे कहा गया है भैया playlist card, end screen and more, ये सारी चीज यूज करा करो। प्लेलिस्ट और एंड कार्ड, ये सारी चीजें मतलब एंड स्क्रीन और ये कार्ड जो यहाँ पे लगाया जाता है, ये सारी चीज यूज करा करो अपने वीडियो में, ये कहा गया है यूट्यूब की तरफ से। और यहाँ पे नीचे बड़ी चीज है वो आपको दिखा देता हूं। यहाँ पे how do I promote my videos, यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है भैया अपना स्टोरी लगाया करो अपने यूट्यूब चैनल में, और प्लस यहाँ पे कम्युनिटी पोस्ट डाला करो। और मैं आपको सिंपल समझा दे रहा हूं बिना पढ़े। और ऑफ प्लेटफॉर्म मतलब यूट्यूब पे नहीं और कहीं, तो भैया अपने सोशल मीडिया पे शेयर किया करो हर जगह ऑडियंस के साथ, तो ये आपका आपके लिए प्रमोट करने के काम आ जाएगा। हालांकि बहुत सारी चीजें यहाँ पे दी गई हैं, मैं सारी चीजें अभी इस वीडियो में नहीं बता सकता वरना ये वीडियो बहुत ज्यादा बड़ी हो जाएगी, तो इसलिए नेक्स्ट वीडियो फिर से बनाएंगे इसी के ऊपर, देखते हैं इसमें और क्या-क्या चीजें यूट्यूब ने बता रखा है। ओके, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना। Thank you so much, subscribe कर लेना सबसे पहले अपडेट ऐसे ही देखने के लिए।